Hello everyone, आज हम Earth and the solar system का next part इस वीडियो में cover करेंगे So, the Earth is the fifth largest planet हमारा जो Earth है, अगर वो size-wise देखा जाए तो पांच में नमबर पर सबसे बड़ा planet आता है It is a sphere, which is slightly fraternate poles यानि कि वैसे तो ये sphere की shape में है लेकिन ये pole से थोड़ा सा flat है, थोड़ा दबा हुआ है Next, the Earth is a unique planet of the solar system आपको पता ही है कि हमारा Earth unique planet है क्यों unique planet है? क्योंकि बाकी planets पर वो सारी features नहीं है जो हमारे planets पर पाये जाते हैं हमारे planets पर atmosphere मिलेगा आपको, पानी मिलेगा, plains है, mountains है जो कि बाकी of the planets पर इतने सा features नहीं है It is the only planet on which life exists यह एक ऐसा planet है जिस पर की life exists करती है Now, satellites तो कुछो satellites को moons भी कह सकते हैं तो यह satellites यह moons है क्या? यह वो cholesterol bodies हैं जो प्लैनेट के चारो ओर चक्कर लगाती हैं किसके चारो ओर? प्लैनेट के चारो ओर So, satellites और moons of planets are small cholesterol bodies है which revolves around planet जो प्लैनेट के चारो ओर घुमती हैं So, all planets except Mercury and Venus have satellites यहनी कि Mercury और Venus को छोड़ कर बाकी सभी planets के पास अपने-पने कुछ satellites है The moon is the Earth satellite आपको पता ही है कि moon जो है हमारे Earth का satellite है हमारे Earth का moon है Jupiter has the most number of satellites यहनी कि हमारे Jupiter के पास बहुत सारे satellites हैं जो कि कितने हैं? 62 The satellites are smaller than the planets Satellite जो है हमारे planets से साइज में छोटे होते हैं और हमारे planets के चारो ओर चक्र लगाते हैं Jupiter satellite, Ganymede is the largest satellite in the solar system पूरे solar system में Ganymede जो है वो Jupiter का ऐसा satellite है जो पूरे solar system में सबसे बढ़ा है जबकि इतना भी बढ़ा है कि Mercury जो है उससे भी साइज में बढ़ा है उस प्लैनेट से भी बढ़ा है नेक्स्ट, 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 the moon revolves around the earth once in 27 days and 8 hours यानि कि moon जो है हमारे earth के चारो ओर 27 देन 8 घंटे में एक revolution पूरा करता है एक चकर पूरा लगाता है और यही duration उसके rotation की भी होती है यानि कि rotate भी करता है तो वो भी लगबग यही time होता है 27 days and 8 hours या 27 days ही during this period it also rotate about its axis जब वो revolution कर रहा होता है moon हमारी earth के चारो ओर तो यह और क्या कर रहा होता है rotate भी कर रहा होता है there is no life on the moon, moon पर life नहीं है it does not have water or an atmosphere ना यहाँ पर water है नहीं यहाँ atmosphere है during the day यहाँ पर जो temperature रहता है दिन के समय वो 100 degree centigrade रहता है जबकि रात में आप temperature देखेंगे तो वो minus में 150 degree centigrade रहता है the moon has many mountains and plains और moon के पास कुछ mountains और plains है man has always been fascinated by the moon क्योंकि हमको moon जो है वो देखने में इतना सुंदर लगता है कि हम लोग हमेशा से चाहते हैं कि इसके बारे में जाने वहाँ पहुंचें देखें वहाँ पर क्या-क्या features है तो on 21st July 1969 इं लाम्स्टॉंग जो है वह फर्स्ट मैं बने थे जोनोंने मून पर वॉक किया या वह मून पर पहुंचे अगर हां हम लोग आपको पते ही है कि मून जो है पूरे महीने में नजाने कितने सारी अलग शेप्स लेता है तो इसी को जानने के लिए जो पूरे देखलेंगे किसे के आको समझ में आएगा कि मून क्यों हमें क्रेसं दिखता है क्यों दिख रहा है क्यों फुल मून दिख रहा है क्यों गिबबस मून दिख रहा है इस आइच शेप को हमें वीडियो कि थ्रू समझेंगे तो यह जो अर्थ है यह इसके चार ओर कौन चक्र लगा रहा है यह मून और इस मून पर लाइट किस वज़े से आ रही है कि सथमठ्ली जो जब हमारा अर्थ हम जैसे सांगे से देख रहे हैं और पीचे सन तो हमें यह बिल्कुर नहीं दिखाई दिगा कोई दिखाई देगा इसको बोलेंगे और रहा है चैसी हम डेज्वाल्यूैंशन कर रहे हैं तो आपको एक शेप दिखाई दे रही होगी, इस शेप को बोलते हैं, यह स्पेस को बोलते हैं, क्रैसेट मूँ, अब फिर से यह राउंड चक्कर लगाएगा, तो जब यह जस्ट आधा होगी, आप उसे बोलेंगे, फर्स्ट क्वार्टर मूँ, यह जो आपको शेप दिखाई दे रही है, जो क्रैसेट के अलावा जो बसती है, वो है गिबस मूँ, जब पूरी-पूरी लाइट सन की पढ़ रही हैं, इस पर तब इसे बोलेंगे, फुल मूँ, जब अगें, आपको दिखेगा, गिबस मूँ, ठीक है, देखिए, इतने पर आइट है, इतने पर आइट नहीं थी, नाओ फिर से लाज्ट क्वार्टर मूँ, अगें, क्रेसेंट मूँ, और फिर दुबारा से न्यू मूँ, इस तरह से हमको मून्स की अलग-अलग शेप्स दिखाई देती हैं, या फेजिस दिखाई देते हैं मून्स के, पार्ट है जो कि हम नेक्स पीडियो में कवा करेंगे, थैंक यू बच्चो,